कभी कभी तो लगता है कि आउरत हो ना ही एक सजा है कि न पढ़े तो अनपढ़ जाहिल पढ़ लिख ले तो पढ़ाई का गमन शादी न करे तो बच्चलन नक्चडी शादी कर ले तो अबाया उट पहाड के नीचे सबसे मिलकर रहे तो चालाग हो गई मिलकर न रहे तो घमंडी हो गई पढ़ लिखकर अगर घर समाले बच्चे समाले तो इतने साल पढ़कर क्या फाइदा हुआ कोई नोकरी कर ले तो देखो पर निकल गए मिलने जुनने लगे तो चलता पुर्जा है और न करे तो छोटी सोच वाली है बड़ी लंबी लिस्ट है साहब लेकिन हमारे लिए और पूरे समाज के लिए बड़ी शरम की बात है कि एक आउरत के लिए हमने कितने माबदन और पैमाने बना रखे है आउरत की ताकत तो इतनी है कि उसे मकान दो तो घर बना देती है उसे अनाज दो तो खाना बना देती है प्यार दो तो जान लुटा देती है इसलिए रिस्पेक्ट एवरी उमन हर आउरत की इज़त करना सीखिए